पॉलिसी बाजार पर एक करोड़ रुपए का टर्म लाइफ इंश्योरेंस केवल चार सौ पचास रुपए महीने से शुरू। वाह!
तो स्थानीय निकाय चुनाव में OBC आरक्षण को रद्द किए जाने के हाईकोर्ट के फैसले को लेकर योगी सरकार को घेरने की कोशिश विपक्ष कर रहा है। उसका कहना है कि इतनी कमजोर पैरवी की गई और आंकड़ों को ठीक से व्यवस्थित तरीके से नहीं दिया गया कि इस हाईकोर्ट को ये फैसला लेना पड़ा। हमारे सहयोगी Saurabh Shukla हमारे साथ हैं। सौरभ, क्या ऐतराज था इलाहाबाद हाईकोर्ट को, किस आधार पर खारिज किया गया ये फैसला?
देखिए बिल्कुल, देखिए पहले सुशील समझा देते हैं हमें दर्शकों को, निकाय चुनाव हर पांच साल में होते हैं, जैसे कि विधानसभा चुनाव होते हैं जिससे आप मेयर चुनते हैं, जिला पंचायत अध्यक्ष वगैरह सब चुनते हैं। अब इसके इलेक्शंस होने थे 2023 में, 2022 में ही होने थे, लेकिन डिले हो गया, 5 दिसंबर को नोटिफाई किया। अब जो जो नोटिफिकेशन आया उसमें जो OBC आरक्षण दिया था, इसको लेकर के हाई कोर्ट में पिटीशन फाइल कर दी गई कि जो OBC आरक्षण दिया गया है वो न्याय संगत नहीं है, वो सुप्रीम कोर्ट के ट्रिपल टेस्ट जो उन, उनका ट्रिपल टेस्ट का ऑर्डर है वो आयोग बना के करना था, उसके आधार पर यह सर्वे नहीं दिया गया है। कोर्ट में सुनवाई हुई, कोर्ट ने पूछा कि आपने जो सुप्रीम कोर्ट का ट्रिपल टेस्ट का जो आदेश है उसके अनुसार सर्वे कराया है, तो यूपी सरकार ने ऐसा कोई सर्वे कराया नहीं था। यूपी सरकार ने कहा कि देखिए जो हमने OBC आरक्षण दिया है नोटिफिकेशन में वो 2017 का जो चुनाव हुआ था उसके आधार पर दिया है, हमने 2012 का इलेक्शन हुआ था उसके आधार पर दिया था। तो कोर्ट ने कहा कि आपने जो आरक्षण दिया है OBC का उसमें तो डेटा है ही नहीं, आप उसको जो डेटा के हिसाब से सपोर्ट ही नहीं कर पा रहे हैं। इसको लेकर के सरकार को झटका देते हुए कोर्ट ने आदेश दे दिया कि अब ये जो निकाय चुनाव होंगे वो बिना OBC आरक्षण के होंगे। अब सुशील इसके राजनीतिक मायने समझते हैं। अब OBC आरक्षण के बिना चुनाव होने का मतलब है कि जो OBC समाज है उसको नाराज कर देना। हम सब जानते हैं कि नॉन यादव OBC बीजेपी की एक बड़ी ताकत है उत्तर प्रदेश में, और ऐसे में जब उसके बिना अगर आरक्षण के बिना ये चुनाव हो जाएगा तो उसका नुकसान बीजेपी को होगा। हम सब जानते हैं 2023 किसी साल चुनाव में कैसे समाजवादी पार्टी ने OBC आरक्षण को लेकर के या राजभर रहे हो, स्वामी प्रसाद मौर्य रहे हो, उन्होंने सरकार स्वामी प्रसाद मौर्य आ गए छोड़ करके सरकार आरक्षण की बात लेकर के कहा कि ये OBC विरोधी सरकार है, दलित विरोधी सरकार है। ऐसे में जब ये निर्णय आ गया और वो भी कोर्ट ने फटकार लगाई है कि जो आपने डेटा दिया है OBC reservation के लिए वो सपोर्ट नहीं करता है जो आपने नोटिफिकेशन दिया है, तो ऐसे में राज्य सरकार की लापरवाही रही और जब लापरवाही राज्य सरकार की है तो झेलना पड़ेगा। अब इसको लेकर के अगर पहले ये आयोग बना लेते, कमीशन बना करके सर्वे करा लेते और उसके आधार पर ये नोटिफिकेशन करते तो शायद ये नौबत नहीं आती। अब इसको लेकर के सारे विपक्षी दल तो इन पर हावी हो ही गए हैं। सुशील, हमने देखा अखिलेश यादव भी ट्वीट कर रहे हैं कि अभी ये OBC का आरक्षण ले रहे हैं, फिर दलितों का आरक्षण लेंगे। पल्लवी पटेल जो कि अपना दल आ, आ, की जो जो दूसरा फ्रैक्शन है उसकी विधायक भी हैं, वो भी हमला कर रहे हैं कि चुनाव पहले आयोग बना करके क्यों सर्वे नहीं कराया गया। अनुप्रिया पटेल जो कि बीजेपी की ही सहयोगी हैं, वो कह रही हैं सुप्रीम कोर्ट जा सकते हैं। अब बीजेपी को समझ में आया कि तो तगड़ा झटका लग गया, अब तो मामला खराब हो रहा है। तो ऐसे में ए के शर्मा जो कि मंत्री हैं, कैबिनेट मंत्री हैं, उन्होंने स्टेटमेंट जो अभी हमने दर्शकों को दिखाया, वो कह रहे हैं कि हम आयोग बनाएंगे और आयोग वो आरक्षण को लेकर के स्टडी करेगा, सर्वे कराएगा, ट्रिपल टेस्ट जो सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर है उसके अनुसार ट्रिपल टेस्ट करा करके हम बिना OBC आरक्षण के चुनाव में नहीं जाएंगे, OBC आरक्षण देंगे तब चुनाव में जाएंगे। तो अब बीजेपी इसको लेकर के बैकफुट में वो ये भी कह रही है कि हम सुप्रीम कोर्ट जाएंगे, अभी हम लीगल एक्सपर्ट से अपनी सलाह मशवरा कर रहे हैं। तो अब सुनील सुशील ले दे के बात समझ में आई है कि चुनाव आयोग को फैसला लेना है, क्योंकि चुनाव आयोग को इंस्ट्रक्ट किया है
जी।
हाई कोर्ट ने कि आप नोटिफाई करिए और बिना OBC आरक्षण के नोटिफाई करिए। तो ये चुनाव आयोग को, राज्य चुनाव आयोग को कॉल लेनी है। और अगर राहत चाहिए यूपी सरकार को, जैसा आप वो ये कह रहे हैं कि वो आयोग बना के सर्वे कराएंगे और फिर OBC आरक्षण देंगे, तो उसके लिए उनको सुप्रीम कोर्ट जाना पड़ेगा, हाई कोर्ट के ऑर्डर पर स्टे लेना पड़ेगा। तो ऐसे में एक ऐसा लग नहीं रहा है कि जो चुनाव हो जाने चाहिए थे निकाय के वो अब होंगे। अब लग रहा है कि मई जून तक ये मामला खिंच सकता है, लेकिन एक बहुत बड़ा झटका है ये राज्य सरकार के लिए, बीजेपी सरकार के लिए, और इसका असर 2024 में देख सकते हैं।
जी।
अगर देखिए सुशील, जितना हम यूपी के राजनीति को समझते हैं, अगर ये चुनाव बिना OBC आरक्षण के हो गए तो बीजेपी को इसका बहुत नुकसान होगा, क्योंकि बीजेपी, हम सब जानते हैं, भले ही प्रधानमंत्री मोदी अपने मुंह से ना बोलें, लेकिन उनको भी एक OBC का बड़ा नेता कहा जाता है, उनकी जात की बात होती है, चाहे वो सैनी हो यूपी में, चाहे वो गैर यादव ओबीसीज हो, चाहे वो पटेल हो, चाहे वो दूसरे समाज के लोग हों, वो बीजेपी के वोटर्स हैं और अगर उनको आरक्षण नहीं मिला तो उनके खिलाफ जा सकती है।
जी जी। जी तो निश्चित ही
तो इसीलिए बीजेपी पूरी तरीके से बैकफुट है और अब कह रहे हैं हम सर्वे करा करके, ट्रिपल टेस्ट सर्वे करा करके हम आरक्षण लागू करेंगे, तब चुनाव में जाएंगे, पर उसके लिए सुप्रीम कोर्ट से स्टे लेना पड़ेगा हाईकोर्ट के ऑर्डर पर।
लेकिन उससे पहले हाँ बिल्कुल सुप्रीम कोर्ट जाना ही एकमात्र रास्ता है ताकि इस मामले में तुरंत कोई राहत मिले।
सुशील।
बाकी जितने भी रास्ते हैं सर्वे कराना वो सब बाद का काम है। तो ये बीजेपी के लिए बहुत ज़रूरी है कि इस मसले पर तुरंत कोई ऐसी कार्रवाई करे कि इलाहाबाद हाईकोर्ट के फैसले पर रोक लगे।